मेरी चैनल में आपका स्वागत है मुंबई की जंगली से भी बहुत ही ज्यादा टेस्टी इंदोर की जंगली सेंडविच एक बार आप बनाऊंगे न तो बार बार घरवालों की रिक्वेस्ट आएगी यही सेंडविच बनाने के लिए क्योंकि इसके अंदर हमने जो सिक्रेट फिलिंग डाला है आप खाने के बाद पता ही नहीं कर पाओगे कि इसमें क्या फिलिंग डला है मतलब कोई आके सेंडविच खाएगा तो वो गैस नहीं कर पाएगा इसमें क्या ऐसा फिलिंग डाला है सेंडविच इतनी टेस्टी लग को हमने एक्दम छोटा डाइसर में कटके लिया है चार टमाटर लिया है दो कैपसिकम लिया है एक खीरा लिया हैए खीरा किस्की recall के हमने चोटे पिस में कटके करना है तुप बन दंची प्लेंस कना skill a करो दॉट तरो मेंकिज हम और जो फिर ऑप औरेगन यह एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून काला नमक डालेंगे यह सेंड्विच जा सेंड्विच का मसाला कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं या फिर आप नहीं है तो चाट मसाला भी इसमें डाल सकते एक टेबल स्पून के करीब आदा निम्बू का रस हम निचोड़ है कि इसको हम रख देंगे साइड पे और यह मसाला ऐसे ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है तो सेंड्विच में आने के बाद तो टेस्ट आएगा ही एक स्प्रेड तयार कर लेते हैं तो यहां पर चार टेबल स्पून मियोनिज लिया है थोड़ा सा एक टेबल स् डालेंगे शेजवान सॉस नहीं है तो पीजा सॉस भी डाल सकते हैं और वह भी नहीं है तो आप टॉमेटो केचप डो टेबल स्कून के करीब डाल के इसको बना सकते हैं इसके अंदर थोड़ा चिली फ्लेक्स और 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 अरेगानो ज्यादा डालिएगा अगर आपके पास शेजवान सॉस या पीजा सॉस नहीं है तो इसको मिक्स करके साइड में रख देंगे यह मैंने घर पे बनाया हुआ पनीर है पनीर मेकर मोल्ड है आप देख सकते हैं इसका भी वीडियो है मेरी चैनल पे आप देख सकते हैं इसके हमें एक दम छोटे-चोटे पीस करके तया करीब हम इसमें हराधनिया डाल देंगे एक टीस्पून चिली फ्लेक्स और एक टीस्पून मिक्स हब डालेंगे और इसको टॉस कर लेंगे ताकि मसाला जो है वो पनीर में अच्छे से कोट हो जाए तो हमारा पनीर का फिलिंग भी बनके तयार है यहाँ पर मैंने ट्राइंगल ब्रेड ली है आपके पास अगर नहीं मिलती है तो आप स्क्वेर ब्रेड में भी बना सकते है पर ट्राइंगल का लूक अच्छा आता है और इसमें फिलिंग भी हम ज्यादा थोड़ा से बहर सकते है इसके उपर हमें बटर स्प्रेड करना है यहां पर मैंने घर का ही मखन लिया है पर बटर को हमें अच्छे से स्प्रेड करना है ताकि जो बटर का लेयर आ जाए ना तो वेजिटेबल क के पानी निकलता है ना वह सेंड़ीच की ब्रेड के ऊपर नहीं जाएगा और ब्रेड जएवो सोगे नहीं हो जाएगे सेंड़ीच एगदम क्रिश्पी रहेगी इसके उपर हरी चटनी लगा देंगे धन्या नंगी चटनी है और इसमें मैंने जो तिख्ः वाली हरी मिर च जनरली क्या होता है पनीर वगेरा सब वेजिस के अंदर ही डाल देते हैं तो उसका फ्लेवर एकदम अलग हो जाता है ये संड्विच आप एक बर बनाओगे न तो उसका आइडिया आपको आएगा इसके उपर बेसन की सेव मैंने स्प्रिंकल की है इससे वेजिस का पानी भी स जो सिक्रेट संड्विच का टेस्ट होगा ना ये सेव से आएगा तो बेसन की सेव आप जरूर से डाले इसके उपर वाली ब्रेड है ना उसके नीचे के लेयर के उपर हम जो मेयोनीज का हमने एक स्प्रेड बनाया तो उसकी हमें मोटी कोटिंग स्प्रेड कर देनी है और साइड को हमें नीचे की और लेके जाना है तो उपर जो प्लेन ब्रेड रहेगी ना उसके उपर वापस से हमें बटर लगाना है ये बात का खास ज्यान रखे जो मेयोनी स्प्रेड वाली ब्रेड है ना वो नीचे की साइड रहेगी और बीच में रहेगी और एक ही ब्रेड हमें मेयोनीस का लगाना है międzylect heard कि दूसरी दोनों ब्रेट के ऊपर हमें बटर और चटनी लगाना है थाकि ब्रेड अमारी सौगी भी नहीं होगी और ऊपर की और नीचे की जो ब्रेड की लेयर हो एक डम क्रिस्पी हो तो उपर की और हम बटर लगा देंगे और इसके उपर चटनी लगा देंगे इसके उपर हमने जो छोटे-चोटे पीस में पनीर को कट किया था वो फिलिंग डाल देंगे तो जो में स्टेप यहां पर आपको बता रही हूं ना वो स्टेप बाइ स्टेप आप यह संड्विच बनाएंगे ना तो इसका टेस्ट ही उलगाएगा इसके बाद और दूसरा इंगरीडियन्ट है सिक्रेट इंगरीडियन्ट यह है बीट को मैंने छिल के तयार कर लिया है इसको बॉइल नहीं किया है ऐसे कच्छा ही है इसको हम इस तरह से ग्रेट कर लेंगे इसके उपर तो इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा इसके उपर वापस सेंड्वीच मसाला स्प्रैड कर देंगे और यहां पर मैंने मोजरिला चीज लिया है वो आप शद्धा अनुसार आप इसमें डाल सकते हैं क्योंकि जितना भी चीज डालोंगे सेंड्वीच तो अच्छी ही लगने वाली है तो उपर वाली ब्रेड के उपर वापस से हम बटर और हरी चटनी लगा देंगे हमारी सेंड्वीच एसेंबल हो गई है इसको आप ग्रीलर में भी बना सकते हैं अवन में भी बना सकते हैं या फिर आप तवे के उपर भी रोस्ट कर सकते हैं तो यहां पे मैंने ग्रीलर गरम करके रेडी कर लिया है इसके उपर गी लगा देंगे आप बटर भी लगा सकते हो पर बटर से क्या है थोड़ी सॉफ्ट होगी गी लगाएंगे ना तो उसका जो ब्रेड का लेयर है ने एकदम क्रिस्पी बनेगा तो सेंडविच रख देंग जब तक यह गोल्डन ब्राउन होती है तब तक तो हमारी इंदोरी जंगली सेंडविच बनके तयार है एकदम पर्फेक्ट बनी है बहुत ही टेस्टी बनी है इसके उपर अपी हम उपर से थोड़ा सा चीज स्प्रेड कर देंगे और थोड़ी सेव और थोड़ी से वेजिस डाल देंगे बहुत ही बड़िया इंदोरी सेंडविच बनके तयार है एक बार आप जरूर से ट्राइ करें क्योंकि जब भी ये सेंडविच खाई ना हस्बंड और बच्चों ने तो मुझे यही बोला कि आज तक इतनी टेस्टी सेंडविच गर पे भी नहीं खाई बाहर भी नहीं ही है तो थैंक यू फोर वाचिंग